आज का हमारा केमिस्ट्री का पहला टॉपिक है जिसमें हम एक्टम को डिसकस करेंगे और उसके डिफरेंट प्रॉपर्टीज को देखेंगे सबसे पहले देखते हैं कि यह एक्टम है क्या एक्टम इस दा स्मालेस्ट पार्टिकल ओफ एन एलिमेंट देट कैंट टेक पार्ट इन कैमिकल रियक्शन इस दा स्मालेस्ट पार्टिकल देट कैंट टेक पार्ट इन कैमिकल रियक्शन जैसा के देखें, hydrogen reacts with oxygen to form water carbon और oxygen मिलते हैं तो carbon dioxide बन जाता है तो atom smallest particle है, जो chemical reaction में participate करता है atom दो तरह के होते हैं एक जो independently exist कर सकते हैं means उनको दूसरों से electron share करने की दूसरों को electron donate करने की या दूसरों से electron gain करने की कोई जरूरत नहीं है क्यों जरूरत नहीं है? Because their valence shell is complete जैसा के noble gases हैं, उनका valence shell complete होता है valence shell complete है तो noble gases को किसी से reaction करने की कोई जरूरत नहीं है दूसरी हमारे पास टाइप है वो एटम जो independently exist नहीं कर सकते यह कौँन से आटम होते हैं यह वो एटम होते हैं जो noble gases के अलावा बाकिस अरहे हैं जैसे nitrogen है cannot exist independently nitrogen को किसी न किसी से reaction करना होगा nitrogen को अपना valence shell complete करना होगा या तो किसी से electron लेने होंगे या किसी से electron share करने होंगे तो हमरे परस दो तरह के atom होगे जो independently exist कर सकते हैं और जो independently exist नहीं कर सकते Dear students, atom smallest particle है अब हम देखते हैं कि atom कितना smallest हो सकता है उसका size, उसका diameter, उसका mass कितना हो सकता है Dear students, atom इतना छोटा होता है कि हम उसको naked eye से observe नहीं कर सकते हैं हम naked eye से उसको नहीं देख सकते Number two, हम इसको optical microscope से भी नहीं देख सकते हैं Atom बहुत महाल होता है Optical microscope तो 500 nanometer या इसे उपर वाली चीज़ां को दिखाती है Atom का size तो बहुत महाल है 500 nanometer या इसे अबब दिखाती है Optical microscope 500 nanometer या इसे उपर उपर दिखाती है लेकर Atom का size तो बहुत चोटा है तो फिर कितना चोटा है इतना चोटा है कि एक full stop में Two million atom आ जाते है Two million बीस लाख एक full stop में बीस लाख atom आ जाते है Atom का size इतना चोटा होता है Small less particle Atom का अगर हम diameter देखें उसका size देखें तो वो सिरफ 0.2 nanometer है पॉच उटा है 0.2 nanometer एक nanometer ब्राबर होता है 10 raise to minus 9 meters के अगर हम atom के mass की बात करें तो हमारे पास तो ऐसा कोई balance ही नहीं है जिससे हम atom का mass निकाल सके हमारे पास ऐसा कोई balance नहीं है क्यों? क्योंकि atom का size बहुत चोटा है इसका mass बहुत काम है कितना काम है इसका mass? 10 raise to minus 27 से 10 raise to minus 25 kg की range में आता है तो फिर हम mass कैसे निकालते हैं? फिर हम mass उसका carbon 12 से compare करके निकालते हैं कैसे? इंशाला हम अपने आने वाले lectures में देखेंगे ना हम नेकडाई से देख सकते हैं ना optical microscope से देख सकते हैं तो फिर evidence क्या है? कि atom exist करता है? इसके लिए हम यूज करते हैं electron microscope electron microscope में atom को observe किया जा सकता है electron microscope जैसे scanning electron microscope है जैसे transmission electron microscope है electron microscope में जब graphite को देखा गया graphite क्या है? graphite carbon की allotropic form है जब graphite का एक पीस electron microscope में रखा और फिर उसको 15 million times magnify करके देखा बढ़ा करके देखा then we see layers of atoms these are the layers of graphite atoms तो हम electron microscope में electron को observe कर सकते हैं क्यों? क्योंकि हम electron microscope में जो source यूज करते हैं वो beam of electron है beam of electron है जिसकी वज़ा से observe हो जाता है क्योंकि उनके अपनी wavelength इंताहाई शार्डर होती है तियर स्टूडेंट्स atom के बारे में Greek philosopher का idea Greek philosopher का क्या ख्याल था? कि matter को decomposed किया जा सकता है matter matter क्या है? matter anything which has mass and occupies space which has mass and occupies space is called matter matter को break किया जा सकता है Greek philosopher कहते है Greek philosopher कहते है हैं कि matter को break कर सकते हैं याद रखिए का Greek philosopher का सारा काम practical था practical बेस नहीं था सारा practical था तो उन्होंने का matter को तो आप break कर सकते हैं बार-बार break कर सकते हैं लेकन ultimately आप एक ऐसी stage पर पहुंच जाएंगे एक ऐसी stage आ जाएगी जिसको further break नहीं किया जा सकता उस stage को एक Greek philosopher डेमो क्रेटस ने एटो मौस का नाम दिया अब एटो मौस लास्ट स्टेज है matter break करते जाएं matter आप बार-बार break कर सकते हैं कब तक जब तक कि आप एक एटो मौस तक नहीं पहुंच जाते अब डेमो क्रेटस ने एटो मौस ही क्यों कहा उस state को जो further break नहीं हो सकती क्योंकि डेमो क्रेटस ग्रीक था और ग्रीक में एटो मौस का मतलब होता है indivisible जो further divide ना हो सके जो further ना तूट सके बाद में जो एटो मौस है उसी से ही word atom बन गया आजका लाम उसको atom कहते हैं यह word atom मौस से है जो के ग्रीक है डेमो क्रेटस ने यूज किया जिसका मतलब होता है indivisible नेक्स्ट है जो atom है उसके अंदर particles कितने हैं atom में more than hundred particles हैं atom में more than hundred particles मौझूद हैं जिन में से तीन particles electron, proton और neutron इन को fundamental particles कहते हैं they are called fundamental particles because they make up most of the mass of an atom dear students यह जो proton और neutron है fundamental particles में से यह होते हैं nucleus में जैसा कि आप red color में देख सकते हैं proton और green में neutron proton और neutron होते हैं nucleus में जबके electron revolve कर रहे होते हैं उसके orbits में तो atom में भी more than hundred particles मौझूद हैं next atom को further describe करने के लिए जॉन डॉल्टन ने atomic theory दी जॉन डॉल्टन एक English chemist था उसने atomic theory propose की atomic theory क्या है atomic theory है कि all matter is made up of atoms everything is made up of atoms whether it is living or non-living हार चीज एटम से बनी हुई है फिर हार चीज की प्रापर्टीज डिफरेंट क्यों है अगर हार चीज एटम से बनी हुई है क्योंकि atom different elements के होते हैं all matter is made up of atoms of different elements that different properties जैसे देखें water है तो उसमें hydrogen और oxygen है carbon dioxide है तो उसमें carbon और oxygen है properties बिल्कुल different होगी क्यों different है because atoms are different to all matter is made up of atoms of different elements which differ in properties ये डाल्टन की atomic theory का basic postulate है dear students ये short question भी आ चुका है past paper में what is the basic postulate of Dalton's atomic theory dear students देखें हमारे पास एक oxygen का atom है और दो hydrogen के atom है ये मिलते हैं तो एक water का molecule बनता है oxygen के एक atom का मैस कितना है 16 amu hydrogen के दो atom का मैस कितना है 2 amu अब देखें 16 ये है 2 ये है तो total water के molecule का मैस 18 बनेगा क्यों जितना मैस reactant का होता है उतना ही products का मिलके बनता है 16 plus 2 18 according to law of conservation of mass mass can neither be created nor destroy it but it can be changed from one form to another form अब चेक कर सकते हैं oxygen hydrogen मिला के मैस 18 product का मैस भी 18 this is according to law of conservation of mass dear students last में है जैकब बर्जीलियस की contributions जैकब बर्जीलियस ने दो काम किये एक elements के symbol develop किये जैसा के देखें hydrogen का symbol H है इसने कहा कि element जो उसके नाम का first alphabet होगा वो capital letter में देंगे तो वो उसका symbol बन जाएगा लेकर अगर कोई दो element तीन element एक जैसे एलफा बैट से शुरू हो रहे हैं जैसे hydrogen helium तोनों hydrogen से शुरू हो रहे हैं तो वो उसने कहा कि आप दूसरे वाला letter भी यूज़ कर सकते हैं अलफाबेट यूज़ कर सकते हैं जैसे hydrogen को H से और helium को H E से लिखते हैं nitrogen N, neon भी N से है तो हम क्या करेंगे दूसरे वाला alphabet यूज़ कर लेंगे nitrogen का N बड़ा है, neon का भी N बड़ा है लेकिन E छोटा है, smaller letters में है तो यह symbol दिये, इसने इस तरह symbols का एक system develop करके chemistry को बहुत असान बना दिया क्योंकि अगर आप इससे पहले वाले symbol चेक करें जो के John Dalton ने दिये, यह बहुत मुश्कल थे आप hydrogen का symbol देखें, आप carbon का symbol देख लें, oxygen देखें, इसके साथ साथ आप mercury का symbol देखें, गोल्ड का देखें, इसी तरह ना सिरफ elements के, बलके compounds के भी symbols थे तो अब तो billions compound बन चुके हैं, अगर डाल्टन वाले elements के symbol यूज़ करें, तो हम इतने ज़्यादा symbol elements के और compounds के याद ही नहीं रख सकते थे और फिर जब, फर जब एक लाख, दो लाख, तीन लाख compound बन जाते, तो next तो symbol देना ही इंताई complicated हो जाता है, अगर डाल्टन को फालो करते हैं, मुख्तलब कि सिंकी shapes बनाते हैं, तो बर्जीलियस ने ये काम बहुत असान कर दिया, दूसरा contribution, बर्जीलियस ने atomic masses दिये elements के, which are very close to the modern values, इसने method कौन सा यूज किया था, इसने vapor density method है, वो यूज किया था, आजकल तो latest instrument है, machines आई होई हैं, जो हमें atom की characteristics बता देती हैं, तो dear students, ये जो जैकब बर्जीलियस की contributions है, ये past paper में MCQs में आई होई हैं, दो दफा, एक दफा आया कि who gave symbols of atoms, किसने atom के symbol दिये, और दूसरी दफा आया हुआ है, कि जैकब बर्जीलियस की contribution के बारे में MCQ है, तो ये, इस lecture में दो चीजें important हैं, एक what is the basic postulate of Dalton's atomic theory, और दूसरा जैकब बर्जीलियस की contributions, ये था students आज का topic, next topic में इंशाला हम discuss करेंगे molecule क्या है, और फिर molecule की types कौन कौन सी हैं, thank you very much.